जिन्दगी में सब कुछ हासिल करने की इच्छा किसकी नहीं होती, सबसे आगे रहने की इच्छा किसकी नहीं होती, पैसे कौन नहीं कमाना चाहता, नाम किसको अच्छा नहीं लगता लेकिन आज मैं चाहता हूँ आपका नाम सबसे लास्ट में हो उस लिस्ट में जिस पहु की कल से रोज सुभह साथ बजे उठना है और वो सो के सो बंदे अभी मान भी जाए। जो उस लिस्ट का 1% है वो उस काम को नहीं छोड़ेगा। जो टारगेट उसने अपने लाइफ में फिक्स किया है चाहे उसको IAS बनना हो, उसको एक सिंगर बनना हो, एक्टर बनना हो, आर्मी ज्वाइन करना हो, डॉक्टर बनना हो, कुछ भी करना हो। वह बन्दा उस हार मानने वाले लिस्ट में हमेशा सबसे लास्ट में रहता है और यही सबसे बड़ा रीजन है कि जिसको दुनिया सबसे लास्ट में समझती है, वो सबसे लास्ट में नहीं होता बलकि दुनिया के 1% exceptional लोगों में होता है। और इसी वज़ा से उसको लाइफ में वो सब मिल जाता है, जो उन 99% लोगों के पास नहीं होता है। जिस टारगेट को पाने के लिए 99% लोग खवाब देखा करते हैं, ना सेम उसी टारगेट को वो 1% बंदे हासल कर लेते हैं, जिनोंने अपने 99% सुखों का त्याग कर दिया है। एक 100% तो कोई भी नहीं होता लेकिन परफेक्ट बनने का इरादा 100% होना चाहिए और कुछ लोग तो उन 1% के भी 1% में होते हैं, लाखों में 1 होते हैं, करोडों में 1 होते हैं, पूरी दुनिया में गिने चुने होते हैं। लेकिन उनकी शुरुआत है ना वो उसी लिस्ट से होती है, जो मैंने आपको सुरू से बताई थी। लोग फसे हुए हैं। वह 99% यही सोचते हैं, कि जो काम आप कर रहे हो उससे कोई फरत नहीं पढ़ता लेकिन मैं कहता हूँ फरत पढ़ता है मेरे दोस्ट। जो पत्थर नदी में गिरता है ना वो एक महीने में चिकना होता कई साल लगते हैं। लेकिन आप तो इनसान हो इनसान में सक्सेस की चिकनाहट उसी दिन से आने लगती हैं। जिस दिन वो उनहार मानने वाले लोगों के लिस्ट में सबसे निचे आ जाता है।